नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं PMeVIDYA channel, channel number 9 और NCERT का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव फोन इन प्रोग्राम में, जो हम लेकर आए हैं नवी कक्षा के संस्कृत के विद्यार्थियों के लिए। और आज का हमारा शीर्षक है सूक्तिमौक्तिकम्। और आपको इस शीर्षक पर विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे विशेषज्ञ। चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप हैं श्री डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा, आप एजुकेशन ऑफिसर हैं भारतीय शिक्षा बोर्ड से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मैम।
और बच्चों, अगर आपके मन में कोई भी सवाल आए, कुछ जानना चाहते हैं आप, या फिर आपकी कोई क्वेरी है, कहीं पर आप फंस गए हैं, तो आप अपने सभी सवालों के साथ हमसे जुड़ सकते हैं हमारे इस लाइव इंटरैक्टिव प्रोग्राम में। आपको करना होगा एक काम, आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class ninth at the rate C I T dot N I C dot I N. और अगर आप हमारे साथ इन माध्यमों से जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ें। अपने सवालों के साथ साथ आप हमसे हमें अपना feedback भी दे सकते हैं। और आप हमारे YouTube channel NCERT official YouTube channel पर कभी भी एक्सप्लोर करके हमारे कार्यक्रमों का एक बार फिर से आनंद ले सकते हैं। तो अभी हम बिना किसी समय को बर्बाद किए सीधे चलते हैं अपने विशेषज्ञ के पास। और जैसे हमने बताया कि हम बात करेंगे सूक्तिमौक्तिकम् पर। सर, इसके बारे में क्या कुछ आप विशेष लेकर आए हैं हमारे बच्चों के लिए, बताइए सर।
सूक्तिमौक्तिकम् का तो पहले हमें अर्थ समझना चाहिए ना, कितना प्यारा इसका अर्थ है।
जी।
सूक्ति शब्द का अर्थ है सुंदर उक्ति, सुंदर कथन। सुंदर कथन के साथ इसमें एक विशेषण लगा हुआ है, मौक्तिकम। मौक्तिक अर्थात मोती, मोती से आप सभी भली-भांति परिचित होंगे। सुंदर उक्तियों की मोतियां, सामान्य सूक्तिमौक्तिकम् का सामान्य सा अर्थ होगा सुंदर कथनों का, मोतियों का समूह। आप यहाँ सोच सकते हैं कि मोतियों का समूह क्यों, सोने का समूह, निष्क का समूह या हीरे का समूह, ऐसा कह सकते हैं। लेकिन मौक्तिकम कहने से तात्पर्य यही है, मुक्ता में कुछ विशेष गुण होते हैं। एक तो सबसे बड़ी बात है ये सहज उपलब्ध होता है, सबके पास होता है और बहुमूल्य रत्न है।
जो हम माला धारण करते हैं या आभूषण के लिए जिन रत्नों का प्रयोग होता है, शायद ही कोई ऐसा होता हो जिसमें मोती का प्रयोग ना हो। अधिकतर प्रयोग किया जाता है और ये सर्वसुलभ है। ऐसे ही जो सूक्तियां हैं वो सर्वसुलभ हैं, सबके पास उपलब्ध होती हैं और महत्वपूर्ण हैं। सर्वसुलभ होने के साथ-साथ महत्वपूर्ण हैं, जीवन के लिए उपयोगी हैं। तो संस्कृत साहित्य में पूरा का पूरा एक बड़ा विशाल साहित्य है, विस्तृत साहित्य है, जिसमें सूक्तियों का या ऐसा कहें सुभाषित प्रसिद्ध शब्द है, सुभाषितों का संग्रह है, एक सुदीर्घ परंपरा है सुभाषितों की। ये सुभाषित छोटे-छोटे वाक्यों के द्वारा बड़े अर्थों को कहने वाले होते हैं। जैसे हम एक उदाहरण देखते हैं, जीवन में सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है, कौन सा ऐसा कर्तव्य है, कौन सी ऐसी विशेषता है जो हमें जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है और वो हर व्यक्ति को अपने पास रखनी चाहिए। उसके अभाव में जीवन शून्य होता है। ऐसा क्या है? आपके सामने बहुत सारे उत्तर होंगे। कोई कहेगा पैसा है, कोई कहेगा विद्या है, कोई कहेगा यश है, और स्थूल में आएंगे तो खाने पीने की वस्तुएं, घर, परिवार, जमीन जायदाद, बहुत सारी बातें इसके उत्तर हो सकते हैं।
हम्म।
लेकिन एक मैं दूसरा प्रश्न उस पे करूंगा, क्या ये स्थायी हैं? जीवन के रहते और जीवन के बाद भी क्या इनसे लोग आपको याद करने वाले हैं? उत्तर होगा नहीं। बहुत जमींदार लोग, इतना सारा उनके पास अकूत वैभव था, संपत्ति की सीमा नहीं। क्या आप पिछले हजार वर्ष पहले ऐसे कितने लोगों के नाम जानते होंगे? ऐसे कितने लोगों को आप याद कर सकते हैं जो बहुत विद्वान थे, हजार साल, दो हजार साल, पांच हजार साल, दस हजार साल पहले? आप वेदों का नाम लेंगे, वेदों को ऋषियों ने उनका लेखन किया, लेकिन बिल्कुल करेक्ट उनका भी नाम मिलना मुश्किल होगा, उसका समय निर्धारण करना मुश्किल होगा। कौन सी ऐसी चीज है जीवन में जो हर व्यक्ति के पास होना चाहिए? तो उत्तर होगा वृत्त।
आज हम पहला श्लोक जो पढ़ेंगे, वृत्त और वित्त, थोड़ा सा अंतर है। व्री वृत्तम और वित्तम। वित्तम का अर्थ है धन, पैसा, रुपया, और वृत्तम का अर्थ है चरित्र। आप अयोध्याधिपति राम को श्री राम कहेंगे, मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहेंगे, भगवान के अवतार, अलग-अलग श्रद्धा जैसी होगी, जिसका मस्तिष्क जिस वातावरण में पला बढ़ा हुआ होगा, निर्मित हुआ होगा, वो उस दृष्टि से राम को देखेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात जो होगी, इतने वर्षों के बाद भी हर मां राम की तरह अपना पुत्र देखना चाहती है, कृष्ण की तरह अपना पुत्र देखना चाहती है। क्या विशेषता है? क्यों? क्या राम जैसा चक्रवर्ती और राजा नहीं था? थे। उससे भी ज्यादा वैभव क्या लंका के पास नहीं था? लंकाधिपति के रावण क्या विद्या में कम थे? नहीं। अभाव क्या था? वृत्त का, चरित्र का। जिसका चरित्र नष्ट हुआ वो व्यक्ति नष्ट हो जाता है। गुरुकुलों में यही शिक्षा दी जाती है। गुरुकुलों में विद्यार्थी को सर्वप्रथम यह बताया जाता है कि वह अपने वृत्त की रक्षा करे। वृत्त की अर्थात
जी।
जीवन का चरित्र संरक्षित करे। यदि चरित्र संरक्षित है तो जीवन में सब कुछ संरक्षित है। यदि चरित्र संरक्षित नहीं है तो जीवन में नथिंग, सब कुछ समाप्त हो चुका है। आज की पीढ़ी इस शिक्षा से वंचित हो रही है। ये एक सूक्ति की बात मैं कर रहा था, ऐसी आज हम अनेक सूक्तियों को पढ़ेंगे, कई ऐसे दृष्टांत हम देखेंगे, कई ऐसे श्लोक देखेंगे जिन श्लोकों को यदि जीवन में अपनाया जाए, उनकी शिक्षा को जीवन में धारण किया जाए, उसके आधार पर व्यवहार किया जाए, तो हमारा जीवन सुखमय होगा। क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की एक ही कामना होती है, सुखद और सहज जीवन को जीना, और उसी के लिए प्रयत्नशील है। प्रत्येक प्राणी सुखद और सहज जीवन के लिए यत्न कर रहा है, चाहे किसी संगठन से जुड़ा हुआ व्यक्ति हो या समूह को चलाने वाला हो या समाज सेवी हो या अलग-अलग प्रोफेशनल व्यापार करने वाले हो, बिजनेस, लेकिन सबका ध्येय एक है, वो जीवन को सुखद करना चाहते हैं। सुखमय, स्वयं का भी जीवन सुखमय और दूसरे का भी जीवन सुखमय करना चाहते हैं।
आज के इस सूक्तिमौक्तिकम् पाठ को हम देखेंगे, स्लाइड में श्लोकों को देखेंगे, उसमें हम इनकी विशेषताओं को देखेंगे कि क्या विशेषताएं हैं। जैसा कि स्लाइड में हम देख रहे हैं, प्रस्तुतोऽयं पाठः नैतिक शिक्षा प्रदायक रूपेण वर्तते। यह नैतिक शिक्षा को देने वाला पाठ है। इस पाठ्यांश में मनुस्मृति, सुभाषित रत्नावली ऐसे अनेक ग्रंथों से संग्रहित किए हुए कुछ अंश दिखाए जाएंगे। वह एक बूंद की तरह है, समझ लीजिए एक हजार अगर श्लोक हैं, पांच सौ श्लोक उस ग्रंथ में हैं, तो उससे एक लिया गया है दृष्टांत के तौर पर। आप और अधिक अध्ययन करने के लिए, उसके विशेष ज्ञान के लिए उस पुस्तक को जरूर पढ़ें, तो आप और ज्यादा उसके विषय में जान पाएंगे। ये नैतिक शिक्षा बोधक दृष्टांत हैं, नैतिक शिक्षा को बताने वाले हैं, साथ ही सदाचरण की महिमा को बताते हैं। प्रियवाणी हमें बोलना चाहिए, उससे क्या लाभ है, प्रियवाणी क्यों बोलना चाहिए। ऐसे ही परोपकार का स्वभाव, हमें गुणों का अर्जन, मित्रता करने का क्या फल है, मैत्री कैसी होनी चाहिए। आप इस बात पर जरूर विशेष ध्यान देंगे कि मैत्री होनी कैसी चाहिए, क्योंकि मैत्री में लोग छले जाते हैं। आज के समाज में सबसे बड़ा दोष यह आता है, देखने को भी मिलता है कि मित्रता के छल में फंस करके लोग अपना जीवन गंवा देते हैं। तो मैत्री किससे करना और कैसे करना, सही मित्र कौन है, दूषित मित्र कौन है, ये सारे पहचान हमें इन श्लोकों से मिलते हैं। पहला श्लोक हम देख रहे हैं, वृत्तम यत्नेन संरक्षेत वित्तमेति च याति च अक्षीणो वित्ततः क्षीणो वृत्ततस्तु हतो हतः। यह श्लोक मनुस्मृति ग्रंथ से लिया गया है। मनुस्मृति ग्रंथ के लेखक आचार्य मनु हैं। महर्षि मनु तत्कालीन समाज को ग्रंथ के रूप में उस समय के नियम संहिता को, आचार को, व्यवहार को, पठन पाठन की शैली को, जीवनचर्या विज्ञान को लिपिबद्ध किया जिस ग्रंथ में, उस ग्रंथ का नाम मनुस्मृति है। ऐसे बहुत सारी स्मृतियां हैं, विष्णु स्मृति, नारद स्मृति, हारित स्मृति। इन स्मृति ग्रंथों में तत्कालीन समाज को देखा जा सकता है और जीवनोपयोगी बहुत सारे कथनों को पढ़ा जा सकता है।
इसमें उन्होंने क्या कहा? कहा वृत्तम यत्नेन संरक्षित, यत्न पूर्वक यदि रक्षणीय कोई वस्तु है तो वह क्या है? वृत्तम, अर्थात चरित्रम। चरित्र को संरक्षित करना परम आवश्यक है। क्यों? कहा वित्तम एति, एति याति, आता है और जाता है। वित्त कभी किसी के पास स्थिर नहीं रहा। आप एक नहीं लाखों ऐसे उदाहरण देखेंगे लोगों के कि समाज में चार वर्ष पूर्व गरीब रहा होगा, उसके पास धन का अभाव रहा हो, चार वर्ष बाद वह असंख्य संपत्ति का मालिक होता है। आज समाज में जो सर्वोत्तम स्थान पर या सबसे धनिक वर्ग है, धनिक को श्रेष्ठी शब्द का प्रयोग होता था। श्रेष्ठी शब्द सेठी और सेठ के लिए समाज में व्यवहार में आ गया। ये तुलनात्मक अध्ययन, जब भाषाओं का तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो आप भारतीय समस्त भाषाओं में संस्कृत के शब्दों को देखेंगे कि किस तरह से वो आगे बढ़ रहे हैं। इन्हें आप दो प्रकार से कह सकते हैं, शब्दों की यात्रा कह सकते हैं, शब्दों का विकास कह सकते हैं या शब्दों का विकार भी कह सकते हैं, क्योंकि जो श्रेष्ठी शब्द है वो व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध होगा, वो कुछ नियमों के तहत बना होगा, उसके उच्चारण में जिह्वा का सौष्ठव दिखाई पड़ेगा, वाक्पटुता दिखाई पड़ेगी। लेकिन जब हम अध्ययन से थोड़ा अलग होते जाते हैं, अध्ययन से उपरत होते हैं, अध्ययन कम कर देते हैं, तो शब्दों के व्यवहार में उतनी कुशलता नहीं रह जाती और उसका प्रभाव होता है कि हम जैसा शब्द है वैसा ना बोल के कुछ कुछ गैप करते जाते हैं। मुख सुख के लिए शब्दों का लोप हो जाता है, वर्णों का प्रयोग नहीं हो पाता। तो श्रेष्ठी, आप किसी से कहिए श्रेष्ठी शब्द का उच्चारण करो तो श्रेष्ठी श्रेष्ठी, और वो स्र ना कह के सा अगर कहें तो श्रेष्ठी हो जाएगा और सेठी होगा, फिर सेठी से सेठ हो जाएगा। तो ये एक वर्णों की यात्रा थी हमने जो आपको बताया। ये श्रेष्ठी शब्द का प्रयोग इस दृष्टि से हमने करके बताया कि जो धनिक वर्ग है, जो अत्यंत धनवान लोग हैं, किसी टाइम पर उनके पास कम पैसा था, और ऐसा भी निश्चित नहीं कि हर समय वैसा ही रहेगा। एक बड़ी प्रसिद्ध कहावत है, पुत्र कुपुत्र तकाधन संचय, पुत्र सुपुत्र तकाधन संचय। आगे की परंपरा में उत्तरवर्ती पीढ़ी उसका संचय कर पाएगी या नहीं, उसका आ, वर्धन कर पाएगी, संवर्धन कर पाएगी या नहीं, उसे बढ़ाएगी या घटाएगी, ये हम नहीं जानते हैं। इसलिए वर्तमान में यथार्थ जीवन को जीने की प्रेरणा मिलती है इससे।
तो वित्तम एति च याति च, वित्त जो है वह जाता है और आता है, वित्त का आना जाना लगा रहता है। लेकिन वृत्त एक बार गया तो आता नहीं है। आप देख लीजिए, इतिहास इसका साक्षी है। जिसके ऊपर कलंक लगा, क्या वो कलंक पुनः हट पाया? वर्षों बीती परंपरा, आज भी उस परंपरा के स्वरूप रावण जलाया जाता है। रावण ने आज के समाज का क्या बिगाड़ा है? कुछ बिगाड़ा? क्या वो सौ वर्ष पहले हुआ? क्या दो हज़ार साल पहले? हमें पता भी नहीं है। आज के व्यक्ति, आज के समाज को बिल्कुल नहीं पता होगा इस विषय में कब वो हुआ, कब से परंपरा हुई, क्यों ऐसा करते हैं, उसने हमारा क्या बिगाड़ा, कुछ नहीं पता। लेकिन फिर भी वो प्रत्येक वर्ष जलाया जाता है। क्यों? चरित्र की वजह से। उसके ऊपर लगा जो एक नारी के अपमान का कलंक है, वो कलंक सहस्रों वर्षों से जलने के बाद भी मिटा नहीं है। ये वृत्त है। इसलिए संस्कृत के शास्त्र, संस्कृत के आचार्य कहते हैं कि जीवन में यदि सबसे ज़्यादा संरक्षण करने वाली चीज़ है तो वो है चरित्र। उसका संरक्षण हमें करना चाहिए, और अगर वह चला गया तो आने वाला नहीं है। उस कलंक को मिटाना मुश्किल हो जाएगा, वो धुलेगा नहीं, हटेगा नहीं। तो वित्तम एति च याति च, वित्त आता है जाता है, स्थिर रहने वाला अगर कुछ है तो वह चरित्र है। आजीवन उसकी आ, हमें उसका संरक्षण करना चाहिए, उसकी उपासना करना चाहिए। क्यों? क्योंकि स्वम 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 चरित्रम शिक्षेरन पृथिव्याम सर्व मानवाः। पृथ्वी में अगर अपने चरित्र के द्वारा उत्तरवर्ती पीढ़ी को शिक्षा देना है तो वो सबसे पहले ये शिक्षा भारतवर्ष में दिखाई पड़ती है। आप योगेश्वर श्री कृष्ण का उदाहरण लें। अर्जुन को समझाते हुए उस रणभूमि में कृष्ण कहते हैं, यद्यदा चरति श्रेष्ठः तत्तदेवे तरो जनः स यत् प्रमाणम कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। जो समाज के श्रेष्ठ लोग हैं, जैसा आचरण करते हैं, तत्तदेवे तरो जनाः तत्तत् एव इतरे जनाः, जो दूसरे लोग हैं उनके अनुवर्ती लोग जो हैं वैसा ही आचरण करते हैं।
आप देखते होंगे कई ऐसे आ, कोर्ट के नियम होते हैं या कोर्ट के ऐसे फैसले होते हैं जिन फैसलों को मानने के बाद उत्तरवर्ती जो फैसले होते हैं उनके लिए वो आधार हो जाते हैं। उन निर्णयों को सामने रख करके उत्तरवर्ती जो निर्णायक होते हैं, जज का मंडल होता है, वो अपना जजमेंट देते हैं। क्यों? क्यों? सयत प्रमाणम कुरुते, वह जो प्रमाणित कर दिया, श्रेष्ठ व्यक्ति जैसा आचरण किया, वैसा आचरण हमें करना चाहिए। महर्षि व्यास धर्म की परिभाषा भी इसी को कहते हैं। वो कहते हैं कि श्रुतियाँ तो अनेक हैं, मत भी अनेक हैं, दर्शन भी अनेक हैं, लोगों के विचार भी अनेक हैं, फिर हमें जीवन में क्या अपनाना चाहिए? तो कहा, धर्मस्य तत्वम निहितम गुहायाम। धर्म का तत्व तो गुफा में प्रविष्ट है। गुफा में प्रविष्ट है का तात्पर्य है कि वो ढूंढना इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। वो गुफा क्या है? कहा, अतीत जो है वह बीता हुआ समय गुफा है और उस गुफा में रहने वाला धर्म क्या है? कहा, श्रेष्ठ जनों के द्वारा किया गया जो आचरण, वह आचरण ही धर्म है। हमारे पूर्वजों ने, गुरुओं ने, श्रेष्ठ आचार्यों ने महान व्यक्तित्व के द्वारा किया गया जो आचरण है, जो व्यवहार है, वो व्यवहार ही धर्म है और वह हमें अपने जीवन में लाना चाहिए। ये शिक्षा मिलती है, ये सूक्तियाँ हैं। सबसे पहले हमने सूक्तिमौक्तिकम् की चर्चा की थी। ये मोती है जिसे हमें माला के रूप में अपने जीवन में, अपने व्यवहार में धारण करना चाहिए। इस श्लोक की अगली पंक्ति को हम देखेंगे, अक्षीणो अर्थात क्षीण नहीं हुआ, अक्षीणो वित्ततः क्षीणो वृत्तस्तु हतो हतः। आज हम एक ही मौक्तिक देखेंगे, इसके अतिरिक्त अन्य मौक्तिकों की चर्चा किसी अन्य सत्र में हम देखेंगे, क्योंकि समय का अभाव होता है हमारे पास, यह सत्र एक निश्चित सीमा के अंतर्गत होता है। तो द्वितीय पंक्ति को हम पढ़ेंगे कि अक्षीणः वित्ततः, वित्त के द्वारा जो क्षीण हुआ, अर्थात वृत्त से जो क्षीण हुआ, जिसके पास से वित्त चला गया अर्थात धन चला गया, वो वास्तव में क्षीण नहीं हुआ, उसके पास तो फिर से आ जाएगा। आज अर्थ कमाया, धन इकट्ठा किया, किसी कारणवश, आप शेयर मार्केट का बहुत अच्छा उदाहरण देख सकते हैं इसके लिए। शेयर मार्केट में पैसा लोग लगाते हैं, जब वैल्यू गिरती है तो उनका पैसा कम हो जाता है। वही एक दो महीने बाद जब वैल्यू बढ़ती है, वही पैसा उतना ही है, लेकिन उसकी, उसका जो परिमाण है, उसकी जो मान्यता है वो अधिक हो जाती है। तो कम ज्यादा होना ये वित्त का स्वभाव है। यदि अर्थ कम हो गया जीवन में, वैभव कम हो गया, तो वास्तव में कुछ कम नहीं हुआ, वो तो फिर आगे बढ़ने वाला है। वो तो वर्षा, वर्षा की तरह है, बरसात में जल कभी ज्यादा होगा कभी कम होगा। लेकिन चौथा चरण जो श्लोक का है महत्वपूर्ण, वो है कि वृत्ततस्तु हतो हतः, जो वृत्त से क्षीण हो गया, वृत्त अर्थात चरित्र, आप उसका अनुस्मरण कीजिए, वृत्तः चरित्रम, जो आचरण से क्षीण हो गया, आचरण रहित जो हो जाएगा, समाज में जिसकी अपकीर्ति हो गई, वो हतो हतः, वो तो मारा गया। ये कहा क्षीण की बात ही नहीं करते, कुछ कम हुआ इसकी बात नहीं करते, वह मारा गया। हतः, हतः अर्थात तस्य हननम अभवत्, सह जीवितः एव नास्ति, न तो अस्मिन् लोके न तो आध्यात्मिके, अनंतरम पारलौकिके, उभयत्रापि तस्य गतिरेव नास्ति। कथम नास्ति तस्य गतिः? तर्हि समाजस्य अस्वीकार्यत्वात्, क्योंकि समाज आचरण की बात समाज करता है, समाज निर्धारित करता है। आप उदाहरण के तौर पे देखें, समाज को चलाने के लिए एक संविधान है, हम उस संविधान के अनुसार चलते हैं। बाएं से चलना या दाएं से, इसके लिए निर्धारण करेंगे, भाई हमें बाएं से चलना है। अब जबरदस्ती करें, नहीं हम तो दाहिने से जाएंगे तो एक्सीडेंट होगा, उसका, उसका जो हानि है आपको भोगना पड़ेगा।
जी।
ऐसे ही बहुत सारे सामाजिक नियम हैं जिनका हम पालन करते हैं। तो समाज निर्धारित करता है क्या उत्तम आचरण है, क्या श्रेष्ठ आचरण है, क्या अधम आचरण है। इन सारी चीजों में स्वेच्छावृत्ति नहीं अपनाना चाहिए।
जी।
यदि स्वेच्छावृत्ति अपनाएंगे, जबरदस्ती करेंगे कि नहीं हम तो ऐसे करेंगे भाई, तो उसका परिणाम बाद में घातक होता है, कष्टप्रद होता है। समाज में जितनी भी दुखद घटनाएं देखते हैं, लगता है कहीं ना कहीं उनके मूल में या किसी अवयव के रूप में इस तरह की बातें भी होती हैं कि हम समाज को अस्वीकार कर देते हैं, समाज की मान्यताओं को दरकिनार कर देते हैं, उसका परिणाम दुखद होता है।
जी। हम्म। जी।
तो आज के इस सूक्तिमौक्तिकम् में एक मौक्तिक की हम चर्चा किए हैं, एक मौक्तिक को देखा हमने।
जी, बाकी हम जी, बाकी हम ज़रूर अपने अगले सेशन में करेंगे। समय हमें बिल्कुल अनुमति नहीं दे रहा है कि हम इस सत्र को आगे बढ़ाएं। यहाँ पर सर हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप स्टूडियो आए और आपने हमें इतनी अच्छी जानकारी दी हमारे सभी बच्चों को।
धन्यवाद।
अभी फिलहाल एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव फोन इन प्रोग्राम के साथ हम हाजिर होंगे। आप बने रहिए PMeVIDYA चैनल और NCERT official YouTube channel पर। नमस्कार।